हाय एवरीवन, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? मैं Harbir Singh एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल study24 Official में। तो आज की इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो के साथ बने रहिए। जैसा आपने टाइटल और थंबनेल में देखा है उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। और अगर आप DSSSB के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही मिनिमम चार्जेस पे हमारी टीम आप लोगों के लिए notes, previous years question paper, mock test और इसके बाद वीडियो क्लासेस भी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। और सबसे अच्छी बात है कि अभी 60% तक डिस्काउंट चला हुआ है, तो आप आज ही दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करके ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। तो अभी जैसा आप देख सकते हैं, South Delhi Municipal Corporation education department headquarter, यहाँ पे आप ये पूरा देख सकते हैं। यहाँ पे अभी अगर हम बात करें तो ये नोटिस हालांकि पुराना है, लेकिन मेरे पास बहुत सारे बच्चे कॉल कर रहे थे कि सर इन वैकेंसीज़ के बारे में एक बार बताया जाए, क्या ये वैकेंसीज़ हैं, क्या ये परमानेंट वैकेंसीज़ हैं, या ये कैसी वैकेंसीज़ हैं, कैसे आ, मतलब क्या-क्या चीज़ें चाहिए, कितनी सैलरी रहेगी, वो सारी चीज़ें पूछ रहे थे। तो इसलिए ये वीडियो बनाने की ज़रूरत पड़ी। तो ये जो नोटिस है 11/1/2022 का नोटिस है और जो Last Date है वो है यहाँ पे 31/1/2022। और जो आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने हैं वो ये इस साइट से करने हैं। हालांकि इसके लिए जो ये पूरा नोटिस है ये मैं टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा, तो आप वहाँ से टेलीग्राम तो आप ज्वाइन ही कर लीजिए, वहाँ पे हालांकि डेली फ्री करंट अफेयर्स भी मिलती हैं, कोई नोटिस आता है तो वहाँ पे अपलोड कर देते हैं। तो ये नोटिस आप पूरा फॉर्म वगैरह सारा वहाँ पे देख सकते हैं। अभी हम बात करते हैं कि ये वैकेंसीज़ क्या हैं। तो भाई सबसे पहले आप ध्यान रखें, ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे नर्सरी टीचर की जॉब्स हैं। और इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें क्वालिफिकेशन क्या है, प्लस टू चाहिए और डिग्री और डिप्लोमा चाहिए नर्सरी टीचर ट्रेनिंग में। और इसके बाद जो ये Last Date है ये यहाँ पे लिखी हुई है। और इसके बाद एक चीज़ और है कि अगर आप S C, S T, O B C, E W S या पी एच वी एस का सर्टिफिकेट नहीं लगाते हैं साथ में, तो इसमें क्या होगा कि आपको जनरल में काउंट कर लिया जाएगा, ठीक है। और इसके बाद, इसके बाद यहाँ पे देखते हैं senior secondary and 2 years diploma, जो आपको पता है यार, डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए नर्सरी टीचर ट्रेनिंग में, रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी बोर्ड या आप एन सी टी यहाँ से समझ सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें एज, तो भाई यहाँ पे जो एज है 18 से 30 के बीच में है, जो नॉर्मल रहती है, और कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पे छूट भी दी गई है।
और वो आप देख सकते हैं, वो आपको पता भी होगा। इसके बाद जो यहाँ पे सैलरी है, सैलरी कितनी है, ये पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये फिक्स सैलरी है महीने की। ये बहुत कम सैलरी नहीं है, पैंतीस हज़ार चार सौ अपने आप में बहुत बड़ी सैलरी होती है। इसके बाद अगर हम बात करें, और ये जॉब्स हैं वो किसमें, एस एस ए सर्व शिक्षा अभियान, एस एस ए के तहत ये वैकेंसीज हैं। और इसके बाद थोड़ा सा इसे हम देख लेते हैं, सिलेक्शन किस हिसाब से होगा। सेकेंडरी जो आपका टेंथ है ट्वेंटी फाइव मार्क्स उसके माने जाएंगे, और सीनियर सेकेंडरी फोर्टी फाइव, और जो डिग्री और डिप्लोमा है नर्सरी टीचर ट्रेनिंग में तो उसके थर्टी मार्क्स। तो इस हिसाब से जो ये मार्क्स आपके बैठ गए, ये आपके हंड्रेड मार्क्स बना के तब मेरिट बनाई जाती है। ये आपको हालांकि हमने पहले भी बता रखा है, तो ये आपको बड़े अच्छे से पता होगा, या नहीं पता तो आप ये पूरा समझ सकते हैं। इसके बाद जो फॉर्म है वो सारा यहाँ पे दिया हुआ है, ये क्या चीज़ें हैं ये, क्योंकि अगर आप इस लेवल पे अप्लाई करें तो आपको बड़े आराम से ही पता भी होंगी चीज़ें। तो ये मैं टेलीग्राम पे डाल देता हूँ, आप ये पूरा देख लीजिए। तो यही अपडेट है। कैसी लगी वीडियो फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। और ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसीज हैं, परमानेंट जॉब्स नहीं है। तो थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।